दोस्तों, welcome to Success Plus Academy. मैं हूं सुमित चौधरी और आज का हमारा टॉपिक है Christianity यानी ईसाई धर्म। ईसाई धर्म के बारे में हम डिटेल में इस वीडियो में देखने वाले हैं कि ईसाई धर्म का Rise किस तरह से हुआ, इसकी History और इसका बैकग्राउंड क्या है, किस तरह से इसकी फाउंडेशन रखी गई, जो जीसस क्राइस्ट जो हैं इसके फाउंडर माने जाते हैं उनका जन्म कहाँ हुआ, उन्होंने किस तरीके से Christianity का प्रचार प्रसार किया और क्या कुछ घटित हुआ उनके जीवन में। उसके बाद हम बात करेंगे Christianity के जो बिलीफ हैं, उसकी philosophies हैं उनके बारे में, और लास्ट में हम देखेंगे कि क्रिश्चियन धर्म जो है आगे चल के किन किन भागों में बट गया। तो ये जो है हमारी चर्चा का विषय रहेगा पूरा Christianity जो है इस वीडियो में। और इसमें हम देखेंगे कि जीसस क्राइस्ट का जो जन्म हुआ वहाँ से लेके उनको क्रूसीफाइड जब किया गया वहाँ तक उनके जीवन में क्या-क्या घटित हुआ, उस सब चीज़ों को भी डिस्कस करेंगे। तो Christianity से पहले भी हमने काफ़ी सारे धर्मों के बारे में चर्चा कर चुके हैं, जैसे कि Hinduism के बारे में आपका सेपरेट वीडियो आपको मिल जाएगा, आप नीचे जाके प्लेलिस्ट में भी देख सकते हैं और डिस्क्रिप्शन में। ईसाई धर्म है का भी हम बना रहे हैं, तो Hinduism है, Islam है, Sikhism है, Buddhism है और Jainism है, इन सभी के बारे में हमने वीडियो बना लिए हैं और आने वाले समय में और बाकी जो रिलीजन बच गए हैं उनसे रिलेटेड वीडियो भी आपको मिल जाएंगे। तो चलिए देखते हैं क्या है। सबसे पहले बात करते हैं Christianity की। तो Christianity के बारे में आप एक बेसिक बात करें तो दुनिया में सबसे ज़्यादा फॉलो किए जाने वाला जो धर्म है Christianity, लगभग दुनिया की 31-32% आबादी इस धर्म को फॉलो करती है। और आज के समय जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो लगभग 2.38 बिलियन पीपल जो हैं इसको इस फेथ में बिलीव करते हैं, Christianity में ईसाई धर्म को फॉलो करते हैं। तो इतना बड़ा रिलीजन है, दुनिया का पहले नंबर का रिलीजन है अगर फॉलोइंग के हिसाब से देखा जाए तो। तो इसका जो Rise है वो किस तरीके से हुआ और इसके जो बिलीवर हैं वो किन चीज़ों में बिलीव करते हैं, इसको हम डिटेल में देखेंगे। तो क्रिश्चियन फेथ जो है ये जीसस क्राइस्ट की जो टीचिंग्स हैं उन्हीं के ऊपर आधारित है कि जीसस क्राइस्ट ने जो चीज़ें बताई, जिन चीज़ों को फॉलो करने के लिए कहा, उन्हीं को फॉलो करते हैं और वही लोग कहलाते हैं क्रिश्चियंस यानी कि ईसाई। ठीक है, तो इनके बारे में देखते हैं कि आज के समय दुनिया में christian religion कहाँ कहाँ फैला हुआ है। इस मैप को आप ध्यान से देखिए और एक बार ढंग से एक डेढ़ मिनट तक इसको देख लीजिएगा वीडियो को पॉज करके कि दुनिया भर में कौन सी जगह पे कौन सा रिलीजन मेजोरिटी में फॉलो किया जाता है। ये है हमारा भारत और भारत में मेजोरिटी में जो रिलीजन है वो है Hinduism. ठीक है, तो Hinduism भारत में सबसे ज़्यादा फॉलो किया जाता है। उसके बाद Sikhism भी भारत में फॉलो किया जाता है इस इलाके में। ठीक है, उसके बाद बात आती है हम जिस रिलीजन की बात कर रहे हैं वो है क्रिश्चियन। तो christian religion जो है और इसके काफ़ी सारे अलग-अलग रूप हैं जिसमें आपको कैथोलिक दिखेंगे, प्रोटेस्टेंट दिखेंगे, प्रोटेस्टेंट दिखेंगे और, और भी अलग-अलग फॉर्म होती हैं जिनके बारे में हम आगे पढ़ने ही वाले हैं। तो रोमन कैथोलिक अलग हैं, प्रोटेस्टेंट अलग हैं और वेरियस अलग चर्चेज से हैं, ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियन अलग हैं। तो ये अलग-अलग दुनिया के हिस्सों में देखते हैं, आपको वेस्टर्न वर्ल्ड में भी दिखेंगे, अमेरिका में भी दिखेंगे और ऑस्ट्रेलिया कॉन्टिनेंट में भी दिखेंगे। तो दुनिया भर के बहुत सारे कॉन्टिनेंट में christian religion जो है फैला हुआ था। उसके अलावा हमने Buddhism और Jainism भी पढ़ा है। Buddhism जो भारत से ही ओरिजिनेट हुआ था और भारत के जो ईस्टर्न भागों में फैल गया, चाइना और इधर जाके जापान और कोरियन पेनिनसुला यहाँ पे फैला हुआ है, ठीक है। और उसके अलावा भी बहुत सारे रिलीजन जो दूसरे नंबर पे आपका आता है Islam रिलीजन, 19.8% दुनिया भर में मुस्लिम हैं और ये रिलीजन जो है मिडल ईस्ट से ही शुरू हुआ और यहीं पे ज़्यादातर इस इलाके में ये रिलीजन फॉलो किया जाता है, ठीक है। तो इन सभी धर्मों के बारे में हम बात करेंगे। और ज्यूइश जो है दुनिया का one of the oldest religion माना जाता है, वो भी इस इलाके से ही ओरिजिनेट हुआ था। जो जेरूसलम है उसके बारे में हम बात करेंगे। आज एक ज्यूइश कंट्री है वो है इज़राइल, और उसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे इस वीडियो में। कुछ कुछ चीज़ें आएंगी और जुडाइज्म को हम सेपरेट वीडियो में तो पढ़ेंगे। तो इस वीडियो को आप ध्यान से, इस स्लाइड को आप ध्यान से देख लीजिए। और यहाँ पे एक प्रेडिक्शन भी आपको दिखेगा कि कुछ लोग ऐसे बोलते हैं ना कि Islam आने वाले पचास साल में या बीस साल में सबसे मेजरली फॉलो किया जाने वाला रिलीजन हो जाएगा। तो ऐसा नहीं है कि देखिए दो हज़ार पचास का जो प्रेडिक्शन है उसके हिसाब से ये जो है इसमें भी क्रिश्चियन ही सबसे ऊपर रहेंगे। तो आज भी क्रिश्चियन ही सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन में है और आगे भी दो हज़ार पचास तक आपको दिखेगा कि यहाँ पे क्रिश्चियन ही पहले नंबर पे रहेंगे, ठीक है। दूसरे नंबर पे आज भी Islam है तभी भी रहेगा। तीसरे नंबर पे Hinduism, और जो तीसरे नंबर पे वैसे तो पॉपुलेशन में आते हैं वो लोग जो कि किसी भी रिलीजन को फॉलो नहीं करते, यानी सेकुलर हैं, और इंडिजीनियस रिलीजन को भी फॉलो करने वाले लोग हैं वो हैं। फिर बात करते हैं Christianity की ओरिजिन की, कि जो किस क्रिश्चियन धर्म है, ईसाई धर्म है, इसका ओरिजिन कहाँ से हुआ और किस धर्म से, इससे पहले ये लोग किस चीज़ को फॉलो करते थे। तो एक धर्म है जुडाइज्म, यानी कि जूइश लोग जिसको बोलते हैं, यानी यहूदी, हिंदी में बात करें तो यहूदी धर्म को फॉलो करने वाले लोग थे, वहीं से शुरू हुआ था। तो एक टर्म बोली जाती है जिसको बोलते हैं इब्राहिम रिलीजन। इब्राहिम रिलीजन में तीन रिलीजन आते हैं, एक तो जुडाइज्म आता है, एक Christianity आता है और एक Islam आता है। ये तीनों ही ऐसे रिलीजन हैं जिसमें मोनोथियोज्म के बारे में बात की जाती है, यानी एक ईश्वरवाद के बारे में बात की जाती है, और तीनों ही इस इलाके से ओरिजिनेट हुए थे, ठीक है, मिडल ईस्ट वाले इलाके से ओरिजिनेट हुए थे। इनको इब्राहिम रिलीजन कहा जाता है। तो एक तरीके का Christianity भी इब्राहिम रिलीजन है, और ये आप एक तरह से देख सकते हैं कि जुडाइज्म के अंदर ही एक आगे चल के रिफॉर्म था, जिसके बाद Christianity एक नया धर्म बना। अगर भारत के संदर्भ में आप इसको देखें तो उस तरीके से ही देखिए जैसे कि Jainism और Buddhism का Rise हुआ था, हिंदू धर्म से ही निकल के वो लोग अलग उन्होंने सेपरेट रिलीजन बना लिया था, तो उसके पीछे के कुछ कारण थे और उनको हमने उस वीडियो में देखा ही है। उसी तरीके से जुडाइज्म से निकल के Christianity एक नया धर्म बना और आगे बना तो इस तरह से बना कि जुडाइज्म पुराना रिलीजन होने के बावजूद भी इससे Christianity है वो बहुत आगे निकल गया। इसके काफ़ी सारे कारण हैं, उनको हम आगे देखेंगे ही, दोनों धर्मों के बीच में क्या-क्या डिफरेंसेस हैं उसके बारे में देखेंगे। तो जुडाइज्म की जो फिलोसॉफीज़ थी उसको लोग बिलीव करते थे, लेकिन बाद में धीरे धीरे जो इलाका था जहाँ पे जुडाइज्म फॉलो किया जाता था इसको है ना कंट्रोल करते थे रोमन एम्पायर स्पेशली, और जो फॉरेन पावर्स थी उनका हस्तक्षेप बहुत ज़्यादा हुआ करता था यहाँ पे। कल्चरली, कल्चरल पे बात करें या फिर पॉलिटिकल जो है वो दोनों ही इन्फ्लुएंस ज़्यादा होता था रोमन एम्पायर का। मैं आपको मैप में भी दिखाऊंगा आगे चल के। तो यहाँ के लोगों को एक धीरे धीरे चेंजेस की नीड थी और चेंज करने के लिए आगे जीसस क्राइस्ट पैदा हो ही गए और उन्होंने इस धर्म में रिफॉर्म करने की कोशिश की जोड़ाइज्म में। तो धर्म जोड़ाइज्म में तो वो रिफॉर्म नहीं कर पाए, लेकिन आगे चल के एक नया धर्म उन्होंने ज़रूर फॉर्म कर लिया और वो आगे चल के Christianity के नाम से जाना ही जाने लगा। ठीक है, तो अब बात आती है कि Christianity और जोड़ाइज्म के बीच में बेसिक डिफरेंसेस क्या हैं, किस तरीके से जोड़ाइज्म से Christianity आगे निकल गया और क्यों निकल गया। एक बात है, बेसिक जो डिफरेंस है वो ये है कि Christianity के जो लोग हैं वो बिलीव करते हैं करेक्ट बिलीफ में, करेक्ट बिलीफ यानी कि ऑर्थोडॉक्सी में बिलीव करते हैं। और ये करते हैं कि अब एक और बात है, एक और समझिएगा पहले, क्योंकि जोड़ाइज्म आया तो जोड़ाइज्म की पहले बात करते हैं। तो जोड़ाइज्म में वाले लोग करते हैं बिलीव करेक्ट कंडक्ट में। करेक्ट कंडक्ट यानी कि कर्म की बात हो रही है यहाँ पे, कर्म एक प्रॉपर डिसिप्लिन से होना चाहिए, ये बात बिलीव करते हैं जुडाइज्म के लोग, यानी कि जूइश पीपल जो हैं वो बिलीव करते हैं, यहूदी लोग इस चीज़ में बिलीव करते हैं। हालांकि हर एक रिलीजन के अंदर ही आपको कर्म के बारे में बात करी होती है, कर्म के कर्म को सुप्रीम माना जाता है, लेकिन साथ ही साथ कुछ एथिकल और मॉरल वैल्यूज़ भी होती हैं हर एक रिलीजन में। और जुडाइज्म में इसकी कमी थी कहीं ना कहीं, ऐसा माना जाता है। Christianity के ओरिजिन के समय ये एक बड़ा रीज़न यही था कि जुडाइज्म में जो है वहाँ पे करेक्ट कंडक्ट यानी डिसिप्लिन की बात ज़्यादा होती थी, कर्म की ज़्यादा बात होती थी, और उसके अलावा जो लाइफ के बारे में जो कॉन्सेप्ट हैं कि जैसे लाइफ के बारे में होते हैं कि लाइफ का गोल्स क्या है, क्या एथिकल वैल्यूज़ हैं, क्या मॉरल वैल्यूज़ हैं और क्या ग्राउंड होने चाहिए, मॉरल हाई ग्राउंड्स क्या होने चाहिए, उनके बारे में ज़्यादा बातें थी नहीं। और उसके अलावा जैसे Hinduism में जैसे Buddhism और Jainism का Rise हुआ, उसी तरीके की चीज़ें जुडाइज्म में भी थी कि यहाँ पे जैसे ईश्वर से डायरेक्ट कांटेक्ट करने का कोई तरीका नहीं था, काफ़ी सारे ट्रेडिशंस आ गए थे, काफ़ी सारे प्रीस्ट बीच में आ गए थे, मीडिएटर्स हो गए थे ईश्वर और एक तरीके से उनके फॉलोअर्स के बीच में। तो इस तरीके से कुछ एक तरीके से वो देख सकते हैं कि जुडाइज्म थोड़ा कॉम्प्लेक्स हो गया था लोगों को समझने के लिए। तो इसलिए जो है Christianity जो है वो एक ऐसा धर्म बन के आया आगे चल के जो कि थोड़ा इजी था, लिबरल था। तो इसीलिए एक तो ये बड़ा कॉमन डिफरेंस है जुडाइज्म और Christianity के अंदर, ठीक है। और इसके बारे में हम ये न्यू टेस्टामेंट और ओल्ड टेस्टामेंट है ना, ये आगे हम बात करेंगे, तो यहाँ पे आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तोराह और तलमुद जो है, तलमुद ये टेक्स्ट है इनके, जुडाइज्म के इंपॉर्टेंट टेक्सेस हैं, इनके अंदर इनके बारे में बता रखा है कि किस तरीके से जुडाइज्म को फॉलो किया जाना चाहिए, क्या तरीके से करेक्ट कंडक्ट क्या होता है, कर्म किस तरीके से किया जा सकता है, ईश्वर की प्राप्ति के लिए मुक्ति के मार्ग क्या है, वो सब चीज़ें जो हैं इन टेक्सेस में दे रखी हैं और जुडाइज्म में इसके बारे में हम डिटेल में चर्चा करेंगे, ठीक है। उसके बाद बात आती है कि जीसस जो है, जो जीसस क्राइस्ट जो हैं, इनको christian religion में माना जाता है कि ये जो हैं भगवान के बेटे हैं, लॉर्ड के सन हैं, सन ऑफ लॉर्ड माना जाता है। क्राइस्ट का मतलब भी ये होता है, आगे हम डिटेल में चर्चा करेंगे इसके बारे में। तो इंडिविजुअल सेल्वेशन के बारे में क्रिश्चियंस बिलीव करते हैं और जीसस क्राइस्ट को सेवियर की तरह से वो देखते हैं और सन ऑफ गॉड देखते हैं। लेकिन जूइश जो हैं वो कलेक्टिव पार्टिसिपेशन में बिलीव करते हैं और वो इंडिविजुअल सेल्वेशन में बिलीव इतना नहीं करते, ठीक है। वो इंडिविजुअल में भी करते हैं लेकिन कलेक्टिव पार्टिसिपेशन में ज़्यादा करते हैं और ईश्वर को किसी ह्यूमन फॉर्म में वो बिलीव नहीं करते कि ईश्वर कभी भी ह्यूमन फॉर्म में जीसस क्राइस्ट की तरह नहीं आए। देखो, जीसस क्राइस्ट को भगवान का रूप माना गया, भगवान का बेटा माना गया Christianity में, लेकिन जो जोइश लोग हैं वो उनको भगवान नहीं मानते, ठीक है। और ये क्रूसिफिकेशन के समय भी हम देखेंगे कि जब इनका जीसस क्राइस्ट का क्रूसिफिकेशन हुआ, उनको सूली पे लटका दिया गया, क्रॉस पे लटका दिया गया, तो उसके पीछे के भी कुछ कारण इसी तरीके से थे कि ये जो जूइश एक्सट्रीमिस्ट थे, जो जूइश के कट्टरपंथ थे, उन वो उनको पसंद नहीं करते थे, ठीक है। फिर उसके बाद बात करते हैं कि Christianity में ट्रिउन गॉड्स के बारे में माना जाता है, ट्रिनिटी का कॉन्सेप्ट है, उसमें बिलीव करते हैं हम, इसमें भी इसको भी हम पढ़ेंगे इनकी फ़िलोसॉफी में। और उसके बाद ये है कि जुडाइज्म के लोग ट्रिनिटी के कॉन्सेप्ट में बिलीव नहीं करते, वो सिर्फ भगवान के एक ईश्वरवाद में ही बिलीव करते हैं। तो सिर्फ एक ईश्वर है, उससे कनेक्ट करने के तरीके हैं बहुत सारे उन्होंने बता रखे हैं। जुडाइज्म में बहुत सारे ट्रेडिशंस हैं, बहुत सारी प्रेयर्स हैं, बहुत सारे प्रीस्ट को उसमें बीच में सम्मिलित किया गया है। तो काफ़ी कॉम्प्लेक्स रिलीजन है जुडाइज्म और आज के समय जुडाइज्म ज़्यादा दुनिया के हिस्सों में कौन नहीं किया जाता फॉलो। सिर्फ इसराइल एक ऐसा देश है जहाँ पे ये जुडा जूइश पीपल जो है वो रहते हैं, उनका एक ऐसा रिलीजन है, ऐसा एक देश है, ठीक है। उसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे, ठीक। फिर बात आती है जीसस क्राइस्ट की, वो व्यक्ति जिन्होंने Christianity की नींव रखी, जिनको फाउंडर माना जाता है Christianity का, ठीक है। तो जीसस क्राइस्ट जो हैं, इनका क्राइस्ट नाम तो पहले था नहीं, इनको बोला जाता था Jesus of Galilee, Galilee, Jesus of Nazareth, ठीक है। तो नजरात और गलीली जो टाउन है, और उस समय क्या हुआ करता था, यहाँ के जो लोग थे उनका एक कल्चर था कि वो उस जगह के नाम से जाना जाते थे। तो गलीली में रहे थे, नजरेत में रहे थे, तो इसलिए इनको जीसस ऑफ गलीली और जीसस ऑफ नजरेत कहा जाता है। क्राइस्ट क्यों कहा गया, आगे हम इसके बारे में बात करेंगे, ठीक है।
तो एक जगह है ये जो जेरूसलम है ना आज के समय, जो आप अगर बात करें तो जेरूसलम जो है वो पड़ता है आज के समय इजराइल में, इजराइल के कंट्रोल में है। और बहुत सारे देश जो हैं वो इजराइल को एज ए कंट्री अब एक्सेप्ट ही नहीं करते कि इजराइल नाम का कोई देश है, तो वो बोल देते हैं कि जेरूसलम जो है पैलेस्टाइन में है। तो बात यह है कि इजराइल या फिर पैलेस्टाइन में जेरूसलम पड़ता है। वहाँ पर एक छोटा टाउन है जिसका नाम है बेथलेहम। बेथलेहम में जीसस क्राइस्ट का जन्म हुआ था और जीसस क्राइस्ट का जन्म जब हुआ उसके बारे में भी टेक्स्ट जो हैं इनके Christianity के उसमें लिखा गया है कि इनकी माँ जो हैं उनका नाम है Mary the Virgin. Mary the Virgin इनको कहा जाता है कि इसका मतलब ये था कि कहानियों में ऐसा कहा गया है कि जो जीसस क्राइस्ट हैं ये बायोलॉजिकल वे में पैदा नहीं हुए थे, इन ये एक भगवान का आशीर्वाद थे। मैरी को एक आशीर्वाद मिला था और उसके थ्रू ये पैदा हुए थे। वैसा ही कुछ मानिए जैसा कि कुंती को पांडवों के जो बच्चे थे ना, जैसे युधिष्ठिर वगैरह और ये सब, ये एक आशीर्वाद के फॉर्म में मिले थे। उसी तरीके से ये कॉन्सेप्ट है कि मर्जिन वेरी जो मैरी द वर्जिन थी, इनको आशीर्वाद मिला था और उनके बाद ये पैदा हुए थे। तो देखिए एक बात आप ध्यान रखिए कि कुछ लोग इसके ऊपर साइंटिफिक अगर डिबेट करना चाहें तो वो चीज़ यहाँ पे पॉसिबल नहीं है। बहुत सारी माइथोलॉजी और रिलीजन में ऐसी चीज़ें होती हैं जिस पे ऊपर आप साइंटिफिक बहस करेंगे तो आप उसका कोई रिजल्ट निकलेगा नहीं, क्योंकि रिलीजन के लोग कहेंगे कि ये जो है, जो चीज़ है वो बियॉन्ड द साइंस है, और साइंस के लोग कहेंगे कि ये एक गलत बात है, ये सही नहीं है, ट्रुथ नहीं है। ठीक है, तो इस पे आप साइंटिफिक बहस तो नहीं कर सकते, लेकिन बात यह है कि मैरी जो हैं उनको ये एक तरीके से आशीर्वाद में जीसस का जन्म हुआ था और किसी तरीके की बायोलॉजिकल संतान नहीं थी, तो इनके पिता नहीं हो सकते, सिर्फ माता थी। और लेकिन जोसेफ नाम के एक व्यक्ति थे जो इनके एक तरीके से अर्थली फादर थे, जो इनके साथ रहते थे, इनकी माता के साथ रहते थे, मैरी के साथ। वो एक कारपेंटर थे, उनके साथ ये रहते थे। ठीक है, और शुरुआत में ऐसा है कि नजरेत नाम की एक जगह है, वहाँ पे इनका एक तरीके से ग्रो हुए, बड़े हुए, इनका बचपन वहाँ पे बीतता, क्योंकि किंग हेराल्ड जो थे उस समय, उन्होंने एक तरीके से परसिक्यूशन किया था इस एरिया का, ये जहाँ पे पैदा हुए थे वहाँ पे, ये बेल बेथलेहम में, तो इनको यहाँ से इनकी फैमिली ने जगह छोड़ के इजिप्ट चले गए थे। तो वहाँ पे नजरेत इनको कहा गया, जीसस द नजरेत इसीलिए कहा जाता है क्योंकि इनका बचपन वहाँ पे बीता। ठीक है, तो जहाँ जहाँ पे जीसस क्राइस्ट का जन्म हुआ, जहाँ पे वो बड़े हुए, वो सभी जगह जो हैं वो आज के लिए समय Christianity के लिए इम्पोर्टेंट होली साइट्स हैं। ठीक है, तो कारपेंटर के साथ ये रहे, इनकी माता के साथ रहे, और उसके बाद ये वापस आए। ठीक है, जब ये इनका समय बीत गया, हेराल्ड का समय बीत गया, तो उसके बाद ये गैलीली में भी वापस आ जाएंगे, ठीक है। तो ज्यूइश बैकग्राउंड था, ज्यूइश फैमिली में ही बड़े हुए थे, ठीक है, और ज्यूइश थे तो ये चाहते थे कि जुडाइज्म जो है उसी में कुछ रिफॉर्म्स लाए जाएं। ये ऐसा नहीं चाहते थे कि इनको अपना एक नया सेपरेट रिलीजन बनाना ही था, ऐसा नहीं था। ये चाहते थे कि ये जो जुडाइज्म में जो कॉम्प्लेक्सिटीज़ हैं इनको मैं ठीक कर दूं और ये एक तरीके से रिफॉर्म हो जाए। और ये भी शुरुआती समय नहीं था, बाद में आगे चल के जब इनको इनलाइटनमेंट मिला तब, ठीक है। जब तीस साल के थे तो इनको बैप्टाइज किया गया जॉन द बैप्टाइज के द्वारा। बैप्टिज्म क्या होता है? देखो christian religion में भी होता है और जुडाइज्म में भी होता है। बैप्टिज्म यानी कि एक तरीके से आप उस धर्म के प्रचारक बन जाते हैं। तो ये जुडाइज्म के प्रचारक बन गए थे एक तरीके से, पूरी तरीके से इनको बैप्टाइज किया गया चर्च में। और वहाँ पे ये तीस साल के थे उस समय जॉर्डन नदी के किनारे, जो जॉर्डन आज भी अगर मैं आपको मैप में दिखाऊंगा तो आपको पता चल जाएगा इसराइल के पास में है। तो वहाँ पे इनको जॉन द बैप्टाइज ने बैप्टाइज किया और उसके बाद ये जुडाइज्म को प्रचार प्रसार करने लग गए। उसके बाद तीन सालों तक जीसस ट्रेवलिंग के लिए निकले और उन्होंने अपने बारह डिसिप्लिन्स के साथ वो निकले, यानी कि इनके बारह शिष्य थे, ट्वेल्व डिसिपल्स बोला जाता है जीसस के, twelve disciples of Jesus Christ, ठीक है। इनको ट्वेल्व अपोस्टल भी कहा जाता है। इन्होंने अपनी टीचिंग्स को स्प्रेड किया, दुनिया अपने आसपास के इलाकों में खूब स्प्रेड किया अपनी टीचिंग्स को। अब बात यह है कि टीचिंग्स तो और भी देते थे, और भी बहुत सारे ऐसे संत थे, ऐसे लोग थे जो कि बैप्टाइज थे और रिलीजन का प्रचार प्रसार कर रहे थे, मिशनरी थे। लेकिन एक बात यह है कि इनकी जो मिरेकल्स थे वो एकदम बहुत ही हट के थे बाकी लोगों से। एक तो ये सर्विस के लिए जाने जाते हैं। देखो क्रिश्चियन धर्म जो है ना, उसमें सर्विस एक बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है। जैसे आप चाहे मदर टेरेसा की बात करें, चाहे आप जीसस क्राइस्ट की बात करें, तो वहाँ पे आपको दिखेगा एक चीज़ कि ये लोग जो हैं Christianity को बिलीव करने वाले लोग सर्विस को सबसे ऊपर सुप्रीम मानते हैं। और इसकी शुरुआत हो गई थी जीसस क्राइस्ट से ही। जीसस क्राइस्ट हर उस आदमी की मदद करते थे जो कमज़ोर था और स्पेशली बीमार लोगों की मदद करते थे, बीमार लोगों को हील कर दिया करते थे। तो वो ज़माना जिस समय मेडिकल साइंस इतना ज़्यादा डेवलप नहीं हुआ था, उस समय अगर कोई आदमी बीमार है और उसको ठीक कर दिया जाए तो उसको भगवान ही माना जाएगा। इसीलिए लोग इनको यहाँ पे इनकी जो फ़ैन फॉलोइंग है वो बहुत ज़्यादा बढ़ने लग गई, ठीक है। तो लोग इनको बहुत पसंद करने लग गए और इनका जो नाम है वो आसपास बहुत ही चर्चा में आने लग गया। और इनके जो मिराकल्स थे उनमें से कुछ की बात करें कि एक व्यक्ति थे जो मारे गए थे जिनका नाम था लजरस। लजारस जो है इनको ग्रेव से इन्होंने उठा दिया था। तो ये बहुत बड़ी बात थी कि मुर्दा आदमी को ज़िंदा कर दिया और इन्होंने पानी पे चल के दिखाया था। उसके अलावा एक अंधे आदमी को उन्होंने ठीक कर दिया था। तो ये जो हैं चीज़ें, ये इनके Christianity के जो टेक्स्ट है उनके अंदर आपको मिल जाती हैं, ठीक है। वो टेक्स्ट की बात करेंगे, कौन-कौन से जो टेक्स्ट हैं इनके अंदर जिनके बारे में Christianity के बारे में लिखा हुआ है, वो हम आगे चर्चा करेंगे ही अभी जल्दी, ठीक है। तो ये जीसस क्राइस्ट का Rise हुआ एज ए फिगर, जिस तरह से लोग उनके फ़ैन फॉलोअर बनते चले गए, ठीक है। अब एक बात और होती है कि जीसस ने क्या-क्या टीचिंग दी। जब वो जगह-जगह पे घूम रहे थे, लोगों से मिल रहे थे और उनके फॉलोअर्स बढ़ रहे थे, तो उन्होंने क्या-क्या कहा। उन्होंने कहा कि जीसस खुद के बारे में उन्होंने कहा है कि वो भगवान के सन हैं, he is the son of God, और वो भगवान के बेटे हैं और वो धरती पे आए हैं। उनका पैदा होने का कारण लोगों के कर्मों को कंडेम करना नहीं है, बल्कि उनको स-, उन कर्मों से आज़ाद करना है, उनको मुक्त करना है। लोगों के लिए कहा कि मैं किसी को यहाँ पे एक तरीके से पनिश करने के लिए नहीं आया हूँ, मैं उनको माफ़ करने के लिए आया हूँ और मैं उनको सही रास्ता दिखाऊंगा। मैं बताऊंगा कि आपको अगर आपने कुछ गलत काम किया है तो आप ईश्वर के सामने उनको एक्सेप्ट कीजिए, ठीक है। आज भी जैसे होता है ना, चर्च के अंदर कन्फेशन होता है, तो वो चीज़ें उन्होंने शुरुआत की कि आप कन्फेस कीजिए अपने क्राइम को, अपने, अ, कर्मों को जो आपने गलत किया है, उसके बाद आपको माफ़ी मिल जाएगी। लेकिन इसी चीज़ को कुछ एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप भी देख रहे थे, जुडाइज्म के कुछ ऐसे ग्रुप जो पसंद नहीं करते थे जीसस क्राइस्ट को, और उनको लगता था कि ये व्यक्ति ब्लास्फेमी कर रहा है, ये खुद को ईश्वर का प्रतिनिधि बता रहा है, खुद को ईश्वर का सन बता रहा है, तो ये गलत है। ऐसा बहुत बार होता ही है ब्लास्फेमी के नाम पे। तो इसलिए क्या है कि वो लोग इनसे नफरत करते थे। इन्होंने बहुत सारी चीज़ें कही कि अगर आपको ईश्वर की किंगडम में जाना है, हेवन में जाना है, आपको स्वर्ग में जाना है, तो आपको वो सब करना पड़ेगा जो ईश्वर चाहते हैं। और ईश्वर का इन्होंने खुद कह दिया कि मैं प्रतिनिधि हूँ, यानी कि आपको वो सब करना चाहिए जो कि सही है, ठीक है। तो इनका जो फ़ैन फॉलोइंग है वो बढ़ती जा रही थी, और जूडाइज्म को छोड़ के, जो जूडाइज्म के कॉन्सेप्ट थे, जो धारणाएं थी, उनको छोड़ के लोग इनके फ़ैन फॉलोअर्स बनते थे। तो इसीलिए जो, अ, क्लर्जी ग्रुप था, जो लोग पसंद नहीं करते थे इसको, और जूडाइज्म के जो, अ, प्रीस्ट थे वो इनको पसंद नहीं करते थे, वो एक्सट्रीमिस्ट हो गए। इन्होंने ये कहा कि आप अपने सिंस के लिए, अपने पापों के लिए ईश्वर से माफ़ी मांगिए, आप माफ़ी मांगिए, ईश्वर आपको माफ़ कर देंगे। और कई बार इन्होंने कहा कि मैं तुम्हें ऐसी ऐसी घटनाएं हैं जिनके बारे में जिक्र मिलता है, ए, Christianity के टेक्स्ट में कि इन्होंने किस कुछ कुछ लोगों को माफ़ किया, माफ़ किया इन द सेंस ईश्वर की तरफ से उनको माफ़ किया, उनका प्रतिनिधि बन के। तो ये चीज़ भी जो, जो जूडाइज्म के जो एक्सट्रीमिस्ट थे उनको पसंद नहीं आ रही थी। उनको कहा कि ईश्वर का प्रतिनिधि बनने का ठेका इन्होंने कैसे ले लिया। एक इस तरीके की इनके चीज़ में एक कॉन्फ्लिक्ट चलता ही जा रहा था। और ये मैं आपको बता रहा हूँ कि ये जो बैकग्राउंड बनता जा रहा है जीसस क्राइस्ट के क्रूसिफिकेशन का, वो यहीं पे बनता जा रहा है। तो ये तो इनकी टीचिंग्स हैं, ठीक है। तो इन्होंने कहा कि जो किंगडम ऑफ गॉड है वो नियर है, वो अमीरों के लिए नहीं है। ऐसा नहीं है कि जो अमीर आदमी है वो हेवन में जल्दी जाएगा, ये तो सबके लिए है। जो कमज़ोर हैं, वीक हैं, उनके लिए भी आपका लिए दरवाजे खुले हैं और वो पहले जा सकते हैं। बस ईश्वर की, ईश्वर जो चाहते हैं वही आप फॉलो कीजिए, ठीक है। Jesus is the Messiah and was given the authority to forgive others. तो मिसा यानी कि मिसा होता है जोड़ाइज्म में ईश्वर को माना जाता है, मिसाह कहा जाता है, और ये लैंग्वेज जो है हिब्रू लैंग्वेज है, उसके अंदर की बात कर रहा हूँ मैं आपको। तो ये सब टीचिंग इन्होंने दी और सर्विस के बारे में इन्होंने काफ़ी कहा कि हर वो व्यक्ति जो कमज़ोर है उसकी आप मदद कीजिए। ये जीसस की टीचिंग थी। लेकिन फिर जीसस क्राइस्ट का क्रूसिफिकेशन हुआ। इनको एक क्रॉस के ऊपर इस तरीके से हाथों में कील डाल के, पैरों में कील डाल के, यहाँ पे इनके सर के ऊपर एक कांटेदार वो पहना दिया गया, क्या बोलते हैं, मुकुट पहना दिया गया। ये जो चीज़ें हुई, ये क्यों हुई, इसकी भूमिका मैंने अभी आपको बताई कि जो इनकी टीचिंग्स थी, जो इन्होंने अपने आप को ईश्वर का प्रतिनिधि कहा, तो इससे जो एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप था वो इनको पसंद नहीं करता था और वो इनके खिलाफ साजिश रचता जा रहा था और अंत में इनको उन्होंने क्रूसीफाइड कर ही दिया। तो बहुत सारे स्कॉलर्स का मानना है कि 30 एडी से लेकर 33 एडी के बीच का जो समय है वहाँ पे जीसस क्राइस्ट को यहाँ पे सूली पे लटकाया गया, इस क्रॉस पे लटकाया गया। ठीक है, एग्जैक्ट डेट का डेट का यहाँ पे किसी को एग्जैक्ट नहीं पता है, लेकिन ये टाइम लगभग ये था 30 से लेकर 33 एडी के बीच में। ठीक है, फिर उसके बाद बाइबल में लिखा हुआ है, जो होली टेक्स्ट है, जो christian religion का सबसे इंपॉर्टेंट टेक्स्ट है, वो है बाइबल। इसमें कहा गया कि जीसस क्राइस्ट को अरेस्ट किया गया किसके आधार पे, इस चीज़ के आधार पे कि ये ब्लास्फेमी फैला रहे हैं, लोगों को बरगला रहे हैं, खुद को सुप्रीम मान रहे हैं और सत्ता को चैलेंज कर रहे हैं। तो उस समय रोमन गवर्नर हुआ करते थे पोंटियस पिलेट। पोंटियस पाइलेट जो है ये रोमन गवर्नर हुआ करते थे इस जोडिया इलाके के, जोडे जोडिया नाम का इलाका हुआ करता था जहाँ पे ही रहते थे। तो इस इलाके में पोंटियस पिलेट ने इनको पकड़ा, अरेस्ट किया और उसके बाद जीसस को गिल्टी माना गया। उनके क्राइम्स के लिए कहा गया कि आपने बहुत सारे क्राइम किए हैं, ब्लास्फेमी फैलाया है। और उसके बाद रोमन सोल्जर्स ने जेरूसलम में जीसस क्राइस्ट की बॉडी को एक तरीके से वो क्रूसीफाइड कर दिया, उनको मार दिया। ठीक है, लेकिन उसके बाद की जो घटना है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है, वो है रिसर्केशन। रिसर्केशन यानी कि मृत्यु के बाद पुनर्जीवित हो जाना। तीन दिन बाद, दो दिन बाद, सॉरी, दो दिन बाद जब जीसस क्राइस्ट को जहाँ दफना दिया गया था वहाँ से वो निकल के आते हैं और अपने लोग जो थे, इनके डिसिपल्स जो हैं, उनको वो बहुत सारी बातें बताते हैं, उनको प्रीच करते हैं। तो ये एक बहुत ही बड़ी चीज़ थी, एक बहुत बड़ा मिरेकल था और उसके बाद लोगों ने इनको भगवान मान लिया। बहुत सारे ऐसे लोग जो पहले इनकी बातों में बिलीव नहीं करते थे वो भी इनको ईश्वर का प्रतिनिधि मानने लग गए। तो ये था जीसस क्राइस्ट का जीवन और उनकी मतलब मृत्यु के बाद जो टाइम आता है, दो दिन बाद वो निकल के आते हैं, उसको बोलते हैं ईस्टर। वो ईस्टर का त्यौहार भी मनाते हैं, ये संडे के दिन आए थे ये, तो ईस्टर का टाइम था वो। और एक बात आती है, एक इंपॉर्टेंट घटना थी, वो है द लास्ट सपर।
ये जब हुआ, जब इनको क्रूसीफाइड किया गया, उससे कुछ दिन पहले जीसस ने अपने जो फॉलोअर्स थे, अपने डिसिपल्स जो थे, उनके साथ एक सफ़र किया था, एक खाना खाया था एक उनके साथ बैठ के। और इस लास्ट सफ़र में क्या चीज़ें हुई, इसमें उन्होंने बता दिया कि उनके साथ आने वाले समय में क्या होने वाला है। ये जो घटनाएँ हुई क्रूसिफिकेशन की और उनको किस तरीके से एक तरह से क्रूसिफाइड किया गया, किस तरीके से उनके हाथों में पैरों में कील लगाई गई, वो सब चीज़ें उन्होंने पहले से ही प्रेडिक्ट कर दी थी कि ये सब चीज़ें होने वाला है, आप लोगों से ये सवाल पूछे जाएंगे, मेरे को ऐसे लटकाया जाएगा, लेकिन उसके दो दिन बाद मैं वापस आऊँगा, तुमसे बात करूँगा, तुम्हें प्रीच करूँगा और तुम्हें उन टीचिंग्स को किस तरीके से स्प्रेड करना है, सारी चीज़ें इन्होंने पहले से प्रेडिक्ट करके बता दी थी। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इवेंट था, इसको द लास्ट सपर कहा जाता है, ठीक है। तो ये भी एक मिरेकल से कम नहीं था, ठीक है। उसके बाद बात आती है कि जीसस को क्राइस्ट क्यों कहा जाता है, Jesus Christ कैसे नाम पड़ा। मैंने तो आपको बताया था जीसस द गलीली वगैरह इनके नाम थे, है ना, जीसस द नजारेत इनका नाम था। तो ये कैसे क्राइस्ट कैसे नाम पड़ा? देखिए इसकी दो कहानी है। एक तो कहानी है कि जो टेक्स्ट मिलते हैं उनके अंदर कहा गया है कि इनके एक डिसिपल थे जिनका नाम था पीटर। एक बार Jesus Christ ने पूछा कि मैं कौन हूँ, हु एम आई? तो उस व्यक्ति पीटर ने कहा, इनके डिसिपल ने, आप हैं Jesus Christ, Jesus Christ. तो क्राइस्ट जब इन्होंने कहा तो उससे जीसस खुश भी हुए और उन्होंने उस टाइटल को ले भी लिया और उन्होंने कहा कि ठीक है, आज से मेरा नाम Jesus Christ रहेगा। और पीटर को इस चीज़ के लिए, पीटर से इस चीज़ के लिए वो खुशी भी हुई, पीटर को उन्होंने रिवॉर्ड भी दिया और उन्होंने इनको पोप बना दिया, एक जो चर्च है उसका पोप बना दिया। और ये जो पोप का पद है, जो आज भी कैथोलिक पोप जो होते हैं कैथोलिक चर्च में सबसे बड़ा पद माना जाता है कैथोलिक रिलीजन में, वो पीटर से ही शुरू हुआ था। ऐसा ही माना जाता है कि वो पोप जो हैं वो आगे चल के इनके हेरिटेंट हैं, पीटर के, पीटर को ही रिप्रेजेंट करते हैं वो आगे चल के पोप, ठीक है। एक तो ये कहानी है। दूसरी ये बात है कि ग्रीक वर्ड है कैरियट्स, कैटोस का मतलब होता है हिब्रू भाषा में अगर इसको चेंज करें तो मिसा, और मिसा, मिसा जो लैंग्वेज है, हिब्रू जो लैंग्वेज है मिसा, उसका प्रतिनिधि को ही बोला जाता है कैरियट्स, ठीक है। क्राइस्ट यानी अनॉइंट वन, उस व्यक्ति को जो मिसाह का प्रतिनिधि है एक तरीके से, जो मिसा की तरफ से अनॉइंटेड है, उसको बोला जाएगा क्राइस्ट। तो जीसस जो है वो खुद को और उनके जो फॉलोअर्स हैं वो मानते ही थे कि Jesus Christ son of God है, सन ऑफ लॉर्ड है, है ना। तो इसलिए इसको माना जाता है कि ये शब्द वहाँ से आया, क्राइस्ट शब्द वहाँ से आया। और हिब्रू लैंग्वेज में जो यहूदी जो मानते हैं उसके हिसाब से तो ये है कि ये जो टाइटल है मिसाह और जो कैरिएट जो है ये तो बना है कि ये तो सन ऑफ किंग डेविड है, और किंग डेविड जो है वो माना जाता है कि ऐसे व्यक्ति हैं जो कभी अवतरित होंगे, इनकारनेशन होगा और वो आगे चल के फॉर्चुनेट कर देंगे इसराइल को। इसराइल यानी कि जो होली लैंड ऑफ जुडाइज्म, ठीक है, इसके लिए इजराइल जो शब्द है ये भी जो जोड़िश जोइश लोग जो हैं इन्होंने ही कोइन किया था, इन्हीं का वर्ड है कि एक ऐसा देश जो किसके लिए है, सिर्फ और सिर्फ जोइश के लिए है, वो इजराइल है। आज के दुनिया के मैप में है ही, जहाँ पे सारी मेजोरिटी ऑफ पॉपुलेशन इजराइल में कौन है, जुडाइज्म को फॉलो करने वाली है, जोइश लोग हैं, ठीक है, यहूदी हैं बेसिकली। तो ये बात है। फिर बात आती है क्रिश्चियन बाइबल की। अभी तक हमने जो जो चीज़ें पढ़ी वो सब चीज़ों का कहाँ पे आपको सोर्स क्या है, कहाँ से पता चलता है कि जीसस क्राइस्ट का जन्म वहाँ हुआ, कैसे उन्होंने किस तरह से उनको क्रूसीफाई किया, क्या क्या उनकी टीचिंग्स हैं, ये सब चीज़ें जो मिलती हैं ये मिलती हैं बाइबल में। और बाइबल जो है वो किसी एक आदमी ने नहीं लिखी, 66 बुक्स को मिला के कलेक्शन मिलके बाइबल बनता है, ठीक है। उसके बाद बात आती है कि बाइबल के भी दो टेस्टामेंट मिलते हैं आपको, एक तो है ओल्ड टेस्टामेंट और एक है न्यू टेस्टामेंट। ओल्ड टेस्टामेंट तो वो है जिसको जुडाइज्म के लोग भी फॉलो करते हैं, उसमें बिलीव करते हैं कि उसमें आपको डिटेल में पता चलता है कि जूइश पीपल कैसे थे, कैसे थे जूइश लोग, यहूदी लोग कैसे थे, उनके कानून किस तरीके से थे, क्या-क्या फॉलो करना पड़ता था, उनके डिटेल में, उनकी लिविंग्स के बारे में, उनके प्रॉफिट्स के बारे में, उनके ट्रेडिशंस के बारे में आपको पता मिलता है। मिसा की कमिंग के बारे में जो जानकारियाँ हैं वो भी मिलती हैं। जुडाइज्म के बारे में जब हम पढ़ेंगे तो डिटेल में इसके बारे में भी चर्चा करेंगे। लेकिन बात आती है न्यू टेस्टामेंट की। तो जो न्यू टेस्टामेंट है ये है christian religion की बाइबल, ठीक है, और ये लिखी गई जीसस क्राइस्ट के जन्म के बाद, नहीं मृत्यु के बाद, सॉरी, जीसस क्राइस्ट की जो डेथ हो गई थी वो क्रूसिफिकेशन के बाद, उसके बाद ये टेस्टामेंट लिखा गया। और इसमें शुरुआत में चार बुक लिखी गई जिनको बोलते हैं गॉस्पेल्स। ये हैं मैथ्यू, मार्क, ल्यूक और जॉनसन के, जॉन के गॉस्पेल। गॉस्पेल का मतलब तो होता है गुड न्यूज़, गुड न्यूज़ होता है। लेकिन इन गॉस्पेल्स के अंदर जीसस क्राइस्ट के जीवन और उनकी जो टीचिंग्स हैं उसके बारे में डिटेल में इंफॉर्मेशन आपको मिल जाती है, ठीक है। उसके बाद इन ये चारों जो लिखी गई थी 70 एडी से लेकर 100 एडी के बीच में इनको लिखा गया है चारों गॉस्पेल्स, और वो सबसे जो इम्पोर्टेंट सोर्सेज हैं न्यू टेस्टामेंट बाइबल के, इन्हीं को माना जाता है। लेकिन कुछ लेटर भी लिखे गए क्रिश्चियंस लीडर्स के द्वारा, जो आगे चल के पोप वगैरह थे, जो डिसिप्लिन्स थे, डिसिपल्स थे जीसस क्राइस्ट के, उनके द्वारा। तो इन लेटर को बोला गया इपिस्टल, लेटर को ही बोलते हैं इपिस्टल। और ये लेटर जो हैं ये भी बड़ा पार्ट है न्यू टेस्टामेंट बाइबल के, ठीक है। तो इनके अंदर बहुत सारी चीज़ें बता रखी हैं, और वो चीज़ें स्पेशली इन टेस्टामेंट्स में, इन लेटर्स में बताया है कि चर्च को किस तरीके से ऑपरेट करना चाहिए, कि चर्च जो है, जो कैथोलिक चर्च वगैरह होते हैं, पहले तो कैथोलिक रिलीजन ही था, उसके बाद दूसरे रिलीजन आए, उनके बारे में हम चर्चा करेंगे ही। तो चर्च को किस तरह से ऑपरेट करना चाहिए, क्या क्या उसमें पोप की क्या जिम्मेदारियाँ हैं, लोगों को किस तरीके से रिलीजन को फॉलो करना चाहिए, वो सब चीज़ें इसमें इन लेटर्स में भी मिलती हैं। तो ये हैं क्रिश्चियन बाइबल, जिसमें स्पेशली आपको याद रखनी है गोस्पेल्स, मैथ्यू, मार्क, ल्यूक और जॉन के गोस्पेल्स, ठीक है। उसके बाद बात आती है, ये है होली बाइबल, ठीक है। और क्रॉस का साइन तो आपको पता है, जब क्रूसीफाइड किया गया उसके बाद ये साइन जो है Christianity में सबसे इंपॉर्टेंट हो ही गया, ठीक है। उसके बाद बात आती है क्रिश्चियन धर्म के प्रचार की, ईसाई धर्म का स्प्रेड कैसे हुआ। अब देखिए, शुरुआत में जीसस क्राइस्ट और उनके आसपास के जो लोग थे, जो उनके फॉलोअर थे, सिर्फ वही लोग थे जो जीसस क्राइस्ट की टीचिंग को जानते थे। लेकिन आज के समय जब मैं बात कर रहा हूँ कि ये ऐसा रिलीजन बन गया जिसमें 2.38 बिलियन पीपल इसको फॉलो करते हैं, तो क्यों, कैसे इसका स्प्रेड हुआ? तो सबसे पहली बात यह है कि पहला चर्च जो है वो बन गया था जीसस क्राइस्ट की डेथ के 50 दिन बाद, ठीक है। इसको बोलते हैं डे ऑफ पेंटेकोस्ट, ठीक है, डे ऑफ पेंटेकोस्ट बोलते हैं जिस दिन ये पहला चर्च बना, और वो ईस्टर के 50 दिन बाद बना। ईस्टर वो दिन जिस दिन जीसस क्राइस्ट को क्रूसीफाई करके वो 3 दिन बाद वापस आ गए थे अपने फॉलोअर्स से मिलने के लिए, ठीक है, मतलब उनका पुनर्जीवन हो गया था। उसके बाद 50 दिन लगे, ठीक है। उसके बाद ये जो रिलीजन, ये जो चर्च बना, उसके बाद आसपास के कुछ लोगों ने तो christian religion को वैसे ही फॉलो कर लिया, जो उनके फॉलोवर थे पहले से थे उन लोगों ने फॉलो कर लिया। उसके अलावा कुछ जो जूइश लोग थे जो जेरूसलम में रहते थे और उन्होंने देखा कि जीसस क्राइस्ट किस तरह के व्यक्ति थे और वो वापस आए, उनके मिराकल्स को जो समझते थे उन्होंने फॉलो किया। उसके बाद कुछ ऐसे लोग भी थे जो नॉन जूइश थे, जो किसी भी धर्म को फॉलो नहीं करते थे पहले, वो भी Christianity की अम्ब्रेला के नीचे आ गए। तो यहाँ से christian religion इनिशियल फेज में शुरू होना हो गया स्टार्ट। और फिर Christianity के जो मिशनरी ग्रुप्स हैं वो बन गए, जो पोप वगैरह हैं। जॉन एक व्यक्ति थे, एक, एक इम्पोर्टेंट पोप थे जिन्होंने काफ़ी इसको फैलाया, प्रचार किया, ठीक है। तो Christianity के जो मिशनरी हैं वो आपने इंडिया के हिस्ट्री में भी बहुत बार देखा होगा कि बहुत सारे जो मिशनरी ग्रुप्स हैं वो भारत में आए, उन्होंने अपने रिलीजन का प्रचार प्रसार किया। तो ये Christianity यहाँ से स्प्रेड होना शुरू हुआ। लेकिन उसके बाद Christianity जो है इसका भी प्रोसिक्यूशन हुआ, इसको भी एक्सप्लॉइट किया लोगों ने। इसको प्रोसिक्यूट किस तरह से किया, जैसे यहूदियों का आगे चल के बहुत प्रोसिक्यूशन हुआ है, उसी तरीके से बहुत सारे रिलीजन हैं जिनका प्रोसिक्यूशन हुआ है अलग-अलग जो रूलर्स हैं उनके द्वारा और उनके टाइम पे जो दूसरे पावरफुल ग्रुप्स हैं उनके द्वारा, ठीक है। तो सबसे पहले बात है कि रोम जो है, रोमन अंपायर का ही तो शुरुआत में यहाँ पे रूल हुआ करता था इस इलाके में जहाँ पे Christianity फैला। तो शुरुआत में रोमन अंपायर के जो लोग हैं वो christian religion को बिल्कुल भी पसंद नहीं करते थे और वो इलीगल तक इसको वो कर रहे थे कि ये धर्म इलीगल है, जो इसको मानने वाले हैं उनको सज़ा मिलती थी, ठीक है। तो शुरुआत में रोमन लीडर्स इसको पसंद नहीं करते थे, जूइश एक्सट्रीमिस्ट थे वो भी इनसे नफरत करते थे। और नीरो, डोमिटियन, ये फर्स्ट सेंचुरी के अंदर और सेकंड सेंचुरी के अंदर जो रूलर हुए हैं रोमन एम्पायर के, उन्होंने बिल्कुल भी christian religion को एक तरीके से अपना पैट्रोनिज्म नहीं दिया, उनको प्रोटेक्शन दिया ही नहीं, उनको हमेशा एक तरह से प्रताड़ित किया और उनको ब्रूटली मारा तक, जो लोग इस christian religion को फॉलो करते थे। लेकिन उसके बाद समय बदला और रोमन एम्परर कॉन्स्टेंटाइन जब यहाँ पे राजा बनते हैं, वो एम्परर बनते हैं 280 से लेकर 337 के बीच का जो समय है कॉन्स्टेंटाइन का समय था। इन्होंने क्या किया, Christianity को एम्ब्रेस किया, इन्होंने christian religion को फॉलो किया। तो उसके बाद जो है रोमन एम्पायर जो है यहाँ पे christian religion फॉलो किया जाने लगा। यहाँ से शुरुआत होती है Christianity के स्प्रेड की रियल में, ठीक है। तो ये जो है ये इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट टाइम था। वैसे ही आप इसको मान सकते हैं जैसे कि अशोक के समय पे भारत में Buddhism अपने फैलने की चरम सीमा पे पहुंचा था, बहुत स्पीड से फैलना शुरू हुआ क्योंकि एक बहुत ही महान राजा ने उसको अपना संरक्षण दिया। तो उसी तरीके से कॉन्स्टेंटाइन ने क्या किया, Christianity को एम्ब्रेस किया और उसके बाद इसको प्रचार प्रसार करना शुरू कर दिया, ठीक है। उसके बाद 380 बीसी में, सॉरी एडी में एम्परर थियोडोसियस जो हैं फर्स्ट, ये कहते हैं कि कैथोलिक, कैथोलिसिज्म जो है, कैथोलिक रिलीजन जो है इसका, ये कैथोलिक रिलीजन और ये पहले बन चुके थे थोड़े, मैं अभी आपको बताऊंगा। कैथोलिक रिलीजन जो है ये रोमन एम्पायर का स्टेट रिलीजन होगा। तो रोमन एम्पायर जो पहले नफरत किया करता था christian religion से, वो 380 एडी आते आते कैथोलिज्म को अपना स्टेट रिलीजन बताने लग गया, ठीक है। किसके टाइम पे? थियोडोटियस के समय पे। और उसने कहा कि पोप जो हैं, बिशप ऑफ रोम जो हैं, ये रोमन कैथोलिक चर्च के हेड होंगे। तो पोप का पद जो है उसको ऑफिशियल यहाँ पे एक तरीके से स्वीकृति मिल गई रोमन एम्पायर में, ठीक है। और आज भी पोप होता ही है, आपको पता है, वेटिकन सिटी में, यहाँ पे जो कि कैथोलिक रिलीजन का सबसे बड़ा हेड है वो पोप रहते हैं कहाँ पे? वेटिकन सिटी में, जो कि रोमन एम्पायर का हिस्सा हुआ करती थी, ठीक है। उसके बाद रोम जो है इसका पतन हुआ, रोमन एम्पायर जो है चार सौ छिहत्तर एडी के समय इसका पतन हुआ। तो उसके बाद जो है ईस्टर्न और वेस्टर्न जो क्रिश्चियंस थे वो अलग-अलग हो गए। कैथोलिक वाले तो रोमन एम्पायर में थे ही, और ईस्टर्न क्रिश्चियन और वेस्टर्न क्रिश्चियन जो हैं अलग-अलग हो गए। उनके ऊपर पॉलिटिकल रूल तो एक रहा नहीं, इसीलिए उनके जो अपने अपने मतभेद थे christian religion को फॉलोइंग में, उन्होंने अपने जो बिलीफ है उनको सामने से प्रकट करना शुरू कर दिया। उन्होंने अपने अपने बिलीफ्स में वो सेपरेट हो गए, ठीक है। तो यहाँ से एक सेपरेटिज्म दिखने को मिलता है आपको christian religion में। लेकिन उसके बाद क्या होता है, ये कैथोलिक चर्च है, इस तरीके का होता है चर्च, आपने अगर देखा ही होगा कहीं ना कहीं तो। फिर बात करते हैं क्रिश्चियन बिलीफ्स की। क्रिश्चियन धर्म के जो लोग हैं, वैसे तो christian religion आगे चल के बढ़ गया तो इनके बिलीफ में भी कुछ ना कुछ चेंजेस तो आपको दिखेंगे, लेकिन बेसिक जो बिलीफ है जो सभी क्रिश्चियंस मानते हैं उनके बारे में हम बात करते हैं। सबसे पहले मानते हैं गॉड की फॉर्म क्या है। ये कहते हैं कि एक ही गॉड है, एक ईश्वरवाद में बिलीव करते हैं और उसको कहते हैं कि वो सबका फादर है, वो फादर हैं और जीसस जो हैं वो उसके सन है और हम सब जो लोग जो Christianity को फॉलो करते हैं उनके अकॉर्डिंग जो christian religion को फॉलो करते हैं वो सब उसके सन हैं। तो जीसस क्राइस्ट ने क्या कहा था उनको कि गॉड जो है वो हम सभी के फादर हैं, तो उसी रूप में वो गॉड को देखते हैं। फिर ट्रिनिटी के कॉन्सेप्ट में बिलीव करते हैं। ट्रिनिटी यानी ट्री मतलब क्या होता है, त्रि। ट्रिनिटी क्या है, ट्रिनिटी क्या है? एक तो है गॉड यानी ईश्वर, ईश्वर को ये फादर के रूप में देखते हैं। खुद भक्त को जो उसके फॉलोअर्स हैं उसको सन के रूप में देखते हैं जो उनका पुत्र है, और होली स्पिरिट जो है और बाइबल जो है इसको मानते हैं। ठीक है, होली स्पिरिट जो है जो जीसस क्राइस्ट की टीचिंग्स है उनको ये मानते हैं। तो ये ट्रिनिटी है, ये तीन कॉन्सेप्ट हैं जिनमें ये बिलीव करते हैं। और उसके बाद इन्होंने पूरी चीज़ें जो होली बाइबल में लिखी हुई हैं उनको ये फॉलो करते हैं, ट्रिनिटी में आ गया। फिर बात आती है लाइफ आफ्टर डेथ, मृत्यु के बाद जो जीवन है उसमें तो बिलीव करते ही हैं, क्योंकि जीसस क्राइस्ट खुद मृत्यु के बाद से उठ के आ गए थे, तो इसीलिए जीसस क्राइस्ट की बात जो है उसमें ये बिलीव करते हैं। और उसी तरीके से लाइफ जो है डेथ के बाद भी बिलीव करते हैं। कहते हैं क्रिश्चियंस जो कहते हैं काफ़ी सारे कि उन्हों बहुत सारी ऐसी स्पिरिट्स हैं जिन्होंने उनको रास्ता दिखाया और ये सब चीज़ें बाइबल में मेंशन है। फिर है बैप्टिज्म। बैप्टिज्म जो है ये क्या होता है, ये शब्द आपने कई बार देखा होगा, सुना होगा। कोई भी चर्च में जाके कोई व्यक्ति अगर क्रिश्चियन धर्म को एम्ब्रेस करना चाहता है, चाहे वो बच्चा हो चाहे वो एडल्ट हो, तो वो यहाँ पे बैप्टाइज करके उसको वो क्रिश्चियन धर्म को अपना सकता है और जीसस की टीचिंग्स को एम्ब्रेस कर सकता है, उनको ग्रहण कर सकता है। तो ये christian religion के कुछ बिलीव्स हैं। फिर एक बात आती है, इंपॉर्टेंट घटना है, वो है द क्रूसेड्स। क्रूसेड्स क्या है, पहले आप मैप देखिए। ये वो जगह थी जहाँ पे christian religion का ओरिजिन हुआ, जेरूसलम, ठीक है। उसके अलावा जेरूसलम वो जगह थी जहाँ जुडाइज्म का भी यानी कि यहूदी धर्म का भी यहीं से शुरुआत हुई। उसके अलावा जो Islam है, मुस्लिम रिलीजन है, उसके जो सबसे चीफ हैं प्रॉफिट मोहम्मद पैगंबर साहब, वो भी उन्होंने अपनी स्वर्ग की यात्रा जेरूसलम से शुरू की थी। तो जेरूसलम जो है वो एक बोन ऑफ कंटेंशन बन गया तीनों रिलीजन के लिए। जेरूसलम सबसे इम्पोर्टेंट साइट थी Christianity के लिए, और उसके अलावा जुडाइज्म के लिए तो थी ही, और तीसरी सबसे इम्पोर्टेंट साइट थी Islam के लिए, क्योंकि पहली दो मक्का और मदीना और उसके बाद जेरूसलम। तो इनके बीच में सब, हर कोई जेरूसलम को कंट्रोल करना चाहता था। तो ये जब समय आया, जब हम बात करते हैं 1000 से लेके 1200-1300 तक का जो समय है, इसके बीच में ये जो एरिया था ये कंट्रोल हुआ करता था मुस्लिम रूलर्स के, यहाँ पे इस्लामिक रूल हुआ करता था जेरूसलम में। तो एक यहाँ पे धारणा बनी, यहाँ का जो पोप था, यहाँ के जो चर्च थे, उन्होंने ये कहा कि अगर आपको जो आप सीरियसली आप Christianity में बिलीव करते हैं तो आपको ये जो होली साइट है जहाँ पे जीसस क्राइस्ट ने अपने प्रीचमेंट दिया, जहाँ पे जीसस क्राइस्ट का जीवन बीता, इसको हमारे कंट्रोल में करना पड़ेगा। जीसस क्राइस्ट का जो जगह है स्पेशल, जो Christianity के लिए इतनी इंपॉर्टेंट साइट है, उसको हमारे कंट्रोल में लेना पड़ेगा। तो इसीलिए बहुत सारी लड़ाइयाँ लड़ी गई यहाँ से रोमन एम्पायर, यहाँ पे कैथोलिक जो लोग हैं, जो ईसाई धर्म के लोग हैं, तो एक धर्म युद्ध हुआ, एक रिलीजियस बैटल हुआ यहाँ के इस्लामिक कंट्रीज़ और यहाँ के जो क्रिश्चियन बिलीवर्स हैं उनके बीच में। तो इनको बोला जाता है क्रूसेड्स। और आठ क्रूसेड्स हुए टोटल मिला के एक हज़ार छियानवे से लेके बारह सौ इक्यानवे तक। टोटल मिला के आठ बार ये बड़े बड़े वॉर हुए, जिसमें कुछ में इनको मदद मिली, कुछ में यहाँ पे यूरोपियंस जीते, कुछ में ये अरबियन कंट्री जीते। लेकिन अंतिम रूप से जब सारे क्रूसेड ख़त्म हो गए तो यहाँ पे क्रिश्चियंस की हार हुई। बेसिकली यहाँ से जेरूसलम इनके कंट्रोल में नहीं आया। जेरूसलम कंट्रोल में तो नहीं आया, लेकिन एक चीज़ रही कि जो क्रिश्चियन बिलीफ है, ये बिलीव जो है ये दुनिया भर में प्रचार ज़रूर हुआ और ये पूरी तरीके से हारे नहीं थे। क्रिश्चियंस जो हैं ये अपना इन्फ्लुएंस करने में कम से कम यहाँ पे सफल रहे। ठीक है, तो ये क्रूसेड्स की घटना है और ये इंपॉर्टेंट है इस रिलीजन के, क्योंकि रिलीजियस बैटल्स थे, रिलीजियस लड़ाई थी। फिर बात आती है कि कैथोलिक चर्च में कुछ चेंजेस आए, कुछ करप्शन आया, और ये हर रिलीजन में आता है। जब भी कोई धर्म एक बहुत ऊपर पहुंच जाता है तो उसके जो कुछ कलर्जी होते हैं, जो जिनके हाथ में पावर होती है रिलीजन में कुछ चेंजेस करने की, वो उसमें चेंज करते हैं। तो यहाँ पे पोप के पास काफ़ी पावर थी रोमन एम्पायर में, और वेस्टर्न यूरोप में वो जो पॉलिटिक्स हुआ करती थी, वहाँ के जो रूलर्स थे उनको काफ़ी यहाँ पे इन्फ्लुएंस करता था पोप, क्योंकि पोप के पास जनता का सपोर्ट था, तो जनता का सपोर्ट था तो पोप अपनी मनमर्जियाँ चलाने लग गए थे, ऐसा कहा जाता है। और इसी की वजह से ये जो रिलीजन है इसका डिवाइड भी हुआ। तो इस चीज़ से करप्शन जब हुआ और लोगों को एक तरीके से पॉलिटिकल मैनिपुलेशन होता था, उसके अलावा जो पावर थी, वेल्थ थी, चर्च अपनी बढ़ाता जा रहा था हर तरीके से। यहाँ पे अपने अपने नए नए जो चीज़ें हैं, जैसे जुडाइज्म में ट्रेडिशंस वगैरह डाल दिए थे, उस तरीके से इन्होंने भी डाल दिए। ठीक है, तो एक तरीके से पतन का थोड़ा समय दिख रहा था। तो एक चीज़ और थी, उन्होंने एक ऐसी चीज़ें हुई कि सेल ऑफ इंडल्जेंस भी कर दी। इंडल्जेंस क्या होता है? जैसे प्रायश्चित करते हैं, जैसे कन्फेशन वगैरह होता है, तो एक स्पिरिचुअल प्रिविलेज होती है कि हर कोई व्यक्ति जो कि Christianity को बिलीव करता है वो यहाँ पे इंडल्जेंस ले सकता है जाके, उसको आप सेल नहीं कर सकते, है ना। लेकिन पोप ने क्या किया कि इंडल्जेंस को भी सेल करना शुरू कर दिया कि आपको अपने पापों से मुक्त होना है तो आप यहाँ पे पैसे दे के आज़ाद हो जाइए। उन चीज़ों से भी, मतलब पाप से मुक्ति के लिए भी पैसा लेना शुरू कर दिया। तो इस चीज़ से नाराज़ हो गए काफ़ी सारे लोग और उनको लीड किया एक व्यक्ति थे जिनका नाम था मार्टिन लूथर। मार्टिन लूथर, ध्यान रखिएगा ये मार्टिन लूथर हैं, मार्टिन लूथर किंग से इनसे कंफ्यूज मत हो जाना। मार्टिन लूथर किंग वो थे जिन्होंने 1950 के दशक में अफ्रीकन अमेरिकन्स को, ब्लैक्स को उनके राइट्स दिलाने में मदद करी थी, वो अलग व्यक्ति थे। और ये मार्टिन लूथर हैं जो कि एक जर्मन स्कॉलर थे, एक रिलीजन को फॉलो करने वाले मोंक थे, ठीक है, और ये प्रीस्ट भी थे। तो इन्होंने कैथोलिक चर्च को सीधा चैलेंज कर दिया। इन्होंने कहा कि ये जो सब चीज़ें चल रही हैं आपके यहाँ पे करप्शन, ये सही नहीं है, इसको नहीं माना जाएगा, हम इस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं करेंगे। और उस समय पोप को चैलेंज करना एक तरीके की ब्लास्फेमी थी, बहुत बड़ी बात थी कि जो आदमी पोप को चैलेंज कर दे तो उसको तो कभी भी मार दिया जा सकता था। लेकिन उसके बावजूद भी मार्टिन लूथर जो हैं, इनका जन्म तो चौदह सौ तिरासी में हुआ था, पंद्रह सौ सत्रह आते आते मार्टिन लूथर ने एक थीसिस लिखा, पंद्रह पिचानवे क्वेश्चन लिखे इन्होंने, और इन्होंने सीधा टांग दिया पचानवे क्वेश्चन लिख के कि पोप इन पिचानवे क्वेश्चंस का जवाब दे दें और जनता समझ ले कि क्या चल रहा है इस कैथोलिक चर्च में और क्या इस चीज़ को आप एक्सेप्ट करते हो, क्या जीसस क्राइस्ट की टीचिंग यही थी। तो ये सब चीज़ें जो थी, तो इस वजह से जो इनके फॉलोअर्स जो हैं वो भी बहुत ज़्यादा बढ़ गए। इन्होंने बहुत सारी चीज़ें बताई कि पोप जो है वो सुप्रीम नहीं है, वो जो कहे वही सब नहीं होगा, ऐसा नहीं है कि बाइबल ने आपको सब राइट दे दिए हैं। और ये जो जीसस क्राइस्ट की टीचिंग में कहीं नहीं लिखा हुआ कि पोप सबसे ज़्यादा सर्वशक्तिमान होगा, उसकी बातें ही मानी जाएंगी। तो इस तरीके से क्या हुआ, उसके बाद Christianity जो है वो टूट गया। इन्होंने शुरुआत में जो चाहा था कि कैथोलिक रिलीजन है इसी में हम चेंज करें, ठीक है, लेकिन कैथोलिक रिलीजन जो है, जो वेस्टर्न पार्ट था, वेस्टर्न रीजन माना जाता है, वेस्टर्न Christianity मानी जाती है, उसमें इन्होंने चेंज करने की कोशिश की, उसमें सोचा कि रिफॉर्म करेंगे, लेकिन रिफॉर्म फिर नहीं हुआ। तो इन्होंने अपना एक खुद Christianity के अंदर ही सब सेक्शन बना दिया जिसको बोलते हैं प्रोटेस्ट, प्रोटेस्टेंट। प्रोटेस्टेंट प्रोटेस्ट क्या है? आप मान लीजिए प्रोटेस्ट करने वालों का रिलीजन जो है Christianity में प्रोटेस्टेंट बन गया। आप एक प्रोटेस्टेंट को इस तरह से आप देख सकते हैं Christianity में, ठीक है, ये चीज़ रही। उसके बाद क्या होता है कि धीरे धीरे आगे चल के जो रिलीजन है वो सिर्फ Christianity में प्रोटेस्टेंट और कैथोलिक ही नहीं रहे, और भी बट गए। देखिए ये तो थे ही, बेसिक तो यही है, कैथोलिक, प्रोटेस्टेंट और ईस्टर्न ऑर्थोडॉक्स। ईस्टर्न ऑर्थोडॉक्स तो पहले ही ख़त्म हो गए थे, जब चार सौ छिहत्तर के समय ही ख़त्म नहीं, सॉरी हो गए थे। ये वेस्टर्न हुआ करते थे और ईस्टर्न जो है चार सौ छिहत्तर में जब कॉन्स्टेंटाइन का जो अंपायर है, रोमन अंपायर, वो टूटा तो उसके बाद ये हो गया, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन उसके बाद कैथोलिक रिलीजन और प्रोटेस्टेंट जो हैं वेस्टर्न जो रिलीजन है उसमें से टूट गए, वेस्टर्न Christianity में से टूटे, ठीक है। उसके बाद जो है ये ब्रांचेज जो बनी इसमें कुछ कॉमन डिफरेंसेस हैं। जैसे कैथोलिक लोग जो हैं वो पोप को सुप्रीमेसी को मानते हैं, पोप की सुप्रीमेसी को मानते हैं कि पोप सबसे ऊपर हेड हैं, रिलीजियस हेड हैं। लेकिन प्रोटेस्टेंट ऐसा नहीं मानते, वो इस क्लर्जी सिस्टम में नहीं बिलीव करते। आज के समय भी अगर आप सब क्रिश्चियंस की बात करें तो पचास परसेंट तो अभी भी कैथोलिक ही हैं, लगभग छत्तीस सैंतीस परसेंट जो हैं प्रोटेस्टेंट हैं, और बाकी लोग मिला मिला के और भी हैं, ये ईस्टर्न वगैरह मिला के बन जाते हैं आपके two point three eight billion, ठीक है। तो ईस्टर्न जो हैं वो अपने हेड मानते हैं, हेड बिशप उनके होता है, लेकिन पोप की सुप्रीमेसी को इस तरह से बिलीव नहीं करते जिस तरह से यहाँ पे कैथोलिक लोग मानते हैं, ठीक है। और उसके बाद धीरे धीरे जो है प्रोटेस्टेंट में है, इनमें भी अपने अपने रिफॉर्म्स होने लग गए। प्रोटेस्टेंट तो एक लिबरल रिलीजन था Christianity का ही, जिसके अंदर वो अपने अपने हिसाब से उसको इंटरप्रिएट कर सकते थे जो बाइबल में लिखा हुआ है। तो इस तरीके से जो आगे चल के इनके इंटरप्रिटेशन के हिसाब से जो प्रोटेस्टेंट हैं उसमें काफ़ी सारा आपको चेंजेस मिलेंगे उनके बिलीफ में। कैथोलिक जो हैं वो हार्ड कोर ऑर्थोडॉक्स हैं, उनके जो बिलीफ हैं वो अलग हैं और प्रोटेस्टेंट के आपको अलग दिखेंगे। यहाँ पे भी एक आपको डिफरेंस देखना चाहें तो आप देख सकते हैं कि कैथोलिक लोग मानते हैं कि गॉड है, गॉड के जो वो हैं सन हैं वो जीसस हैं, उनके एक तरह से रिप्रेजेंटेटिव हैं ह्यूमन फॉर्म में जीसस क्राइस्ट। और उसके बाद उनके डिसिपल्स हैं जिनको अपोस्टल कहा जाता है और उन्होंने जो चीज़ें लिखी। और उसके बाद ये ट्रेडिशन में, स्क्रिप्चर में और चर्च में बिलीव करते हैं, ठीक है। स्क्रिप्चर यानी कि जो लिखा हुआ है बाइबल में और साथ ही साथ जो लेटर्स हैं जो उनके डिसिपल्स के, अपोस्टल्स के, उनमें बिलीव करते हैं। ये कैथोलिक लोग हैं। लेकिन दूसरी तरफ हैं प्रोटेस्टेंट, इनका थोड़ा सिंपल है, कॉम्प्लेक्सिटी कम है। ये कहते हैं कि ईश्वर है, जीसस क्राइस्ट उनके सन हैं, बेसिकली वो उनके एक तरह से रिप्रेजेंटेटिव हैं ह्यूमन फॉर्म में, यहाँ तक ठीक है। उसके बाद उनके अपोस्टल आते हैं, यानी कि उनके जो, जो उनकी टीचिंग्स हैं, उनके डिसिपल्स हैं जो इन्होंने बताया। उसके बाद जो बाइबल है, होली बाइबल है, सिर्फ उस होली बाइबल में बिलीव करते हैं। ये नहीं मानते कि किसी तरीके के किसी चर्च के पोप को या चर्च को हमें ये बताने की ज़रूरत है कि रिलीजन क्या है। बेसिकली यही दोनों के बीच में डिफरेंस है कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट में, ठीक है। तो ये था आपका कैथोलिक, प्रोटेस्टेंट और जो Christianity हम अगर लार्जर वे में बोलें तो Christianity के बारे में हमने डिटेल में चर्चा की। होपफुली आपको सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और आने वाले वीडियोज़ को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, ठीक है। और इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए आप चैनल जो हमारा डिस्क्रिप्शन में दे रखा है Telegram का लिंक, उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। So thank you so much for watching this video. Have a good day, see you in next class.